Hello welcome back to our channel wealth fitness lifestyle. दोस्तों अगर आप meesho supplier हैं तो आज के टाइम पे आपके लिए सबसे बड़ा इशू यही है कि meesho पे जो रॉन्ग रिटर्न्स आते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आपके रॉन्ग रिटर्न्स कम हो सकते हैं, कैसे आप इन रिटर्न्स को कम कर सकते हो और ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमा सकते हो। तो अगर आप इस वीडियो में इंटरेस्टेड है, अगर आप अपने रिटर्न्स को कम करना चाहते हैं, रॉन्ग रिटर्न्स को कम करना चाहते हैं, तो प्लीज वीडियो को एंड तक देखिए। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों हर meesho supplier के लिए बहुत बड़ा इशू है कि उनको बहुत सारे रॉन्ग रिटर्न्स आते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि एक तो उनका बहुत ही टाइम वेस्ट होता है वीडियोस बनाने में, उनके क्लेम को अप्लाई करने में, और दूसरी चीज कि एक लिमिट के बाद उनको वो क्लेम भी नहीं मिलता। बहुत सारे लोग ने रिसेंटली मुझे ये चीज पूछी है कि हम क्लेम के लिए अप्लाई तो कर रहे हैं बट वो सामने से रिप्लाई आ रहा है meesho की तरफ से कि आपकी जो लिमिट है वो रीच हो चुकी है और आपका जो क्लेम है वो अप्रूव नहीं हो सकता। ऐसा क्यों होता है? दोस्तों हर कंपनी का, चाहे वो फ्लिपकार्ट हो, अमेजॉन हो, meesho हो, हर कंपनी का एक लिमिट होता है। उन्होंने एक क्राइटेरिया सेट किया होता है कि हर सप्लायर के ऊपर हम इतना जो अमाउंट है वो कंपनसेट कर सकते हैं, उनको क्लेम इतना अमाउंट का प्रोवाइड कर सकते हैं। जब आप इससे इस अमाउंट से ज्यादा क्लेम के लिए अप्लाई करने लगते हैं, फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनको दिन के चार पांच रॉन्ग रिटर्न्स आते हैं और जब आप डेली के चार पांच रॉन्ग रिटर्न्स अप्लाई करते हैं तो उनका बहुत ज्यादा क्लेम अमाउंट होने लगता है और एक लिमिट के बाद meesho की तरफ से उनको मेल आ जाता है कि डियर सर या मैम, आपका जो क्लेम अमाउंट है वो बहुत ज्यादा हो चुका है, उन हमारी लिमिट से रीच हो चुकी है आपके क्लेम का क्लेम अमाउंट देने की, तो आगे का जो भी क्लेम है वो आपका अप्रूव नहीं कर पाएंगे। तो इसका सोल्यूशन क्या है? क्योंकि आप तो बहुत अच्छे से प्रोडक्ट शिप करते हो, लेकिन कुछ फेक बायर्स, फ्रॉड बायर्स क्या करते हैं कि उसमें सामान निकाल के कुछ भी वेस्ट चीज भेज देते हैं और वो ऐसी चीजें भेजते हैं जिसको कोई सेल नहीं कर सकता, इसकी कोई वैल्यू नहीं होती। मैं अपना एग्जाम्पल बहुत बार दे चुका हूँ कि जब मैंने सप्लायर का अकाउंट चालू किया था, जब मैंने नया नया बिजनेस चालू किया था, तो मेरे साथ बहुत बार ऐसा हुआ था कि मुझे नट बोल्ट आया था रिटर्न में, मुझे कफ सिरप आया था रिटर्न में, मुझे फैन का जो कैप होता है वो रिटर्न में आया था। तो ऐसी चीजें रिटर्न में आती है जो कि वेस्ट होती है या फिर आप उसको कचरे में ही फेंक सकते हो, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। इसकी वजह से बहुत सारे लोग को लॉस होता है, बहुत सारे लोग परेशान होते हैं, स्पेशली वो लोग जिनका ज्यादा अमाउंट का सामान होता है। अगर किसी का तीन हजार या चार हजार का सामान है और वो जब क्लेम के लिए बार बार अप्लाई करने लग जाते हैं तो दो तीन क्लेम के बाद ही उनका जो क्लेम है वो रिजेक्ट होने लग जाता है, डिसअप्रूव होने लग जाता है। इसकी वजह से उनको ज्यादा अमाउंट का लॉस होता है। तो इस चीज के लिए बहुत सारे सप्लायर्स ने, बहुत सारे सेलर्स ने meesho को कंप्लेन की, उसके अगेंस्ट बहुत सारे टिकट रेस किए। तो फाइनली meesho आपके लिए, meesho अपनी तरफ से आपके लिए एक सोल्यूशन लेके आ गया है, जिसको कि वो टू प्राइस मेथड बोल रहे हैं। टू प्राइस मेथड से मेरा मतलब क्या है? बेसिकली दोस्तों क्या होगा इसमें कि आपके एक प्रोडक्ट की दो प्राइस होगी, एक अपर प्राइस होगी, एक लोअर प्राइस होगी। अब ये प्राइस डिसाइड कौन करेगा? इनिशियली ये प्राइस meesho ने डिसाइड किया हुआ है कि आपका जो अपर प्राइस है वो आपने जो अभी एग्जिस्टिंग सेलिंग प्राइस डाला है वो होगा, और meesho अपनी तरफ से आप एक को एक लोअर प्राइस प्रोवाइड कराएगा। लोअर प्राइस बहुत ज्यादा लो नहीं होगा। सपोज करो कि अगर आपका प्रोडक्ट दो सौ रुपए का है तो lower price one eighty rupees होगा, उससे उससे कम नहीं होगा, ठीक है। तो होगा क्या इसमें कि जब जो नॉर्मल बायर्स है, जो कि जनरली होता क्या है कि सारे बायर्स को एक ही प्राइस दिखती है, ठीक है, तो वो क्या करते हैं कि वो खरीद लेते हैं। और इसमें से फ्रॉड बायर्स क्या करते हैं कि उन्होंने परचेस कर लिया और बहुत सिंपली रिटर्न का ऑप्शन होता है, ठीक है, तो उनको भी ये प्रोडक्ट महंगा मिलेगा अगर उन्हें रिटर्न का ऑप्शन चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर मैं कोई प्रोडक्ट परचेस कर रहा हूँ और मुझे चाहिए कि नहीं मैं इतना श्योर नहीं हूँ, मुझे ये प्रोडक्ट बाय करना है बट मुझे रिटर्न का ऑप्शन भी अवेलेबल रखना है, तो इसमें क्या होता है कि अगर मैंने वो प्रोडक्ट परचेस किया तो मेरे पास बहुत सिंपली एक रिटर्न का पैनल आता है। अगर मैं वो प्रोडक्ट मुझे अच्छा नहीं लगा या फिर अगर कोई फेक बायर होता है तो वो क्या करता है कि वो प्रोडक्ट निकाल के वहां पर रिटर्न के लिए अप्लाई कर देता है और सिंपली इसके बाद कोई भी प्रोसेस नहीं होता, पिकअप बॉय आके उनका रिटर्न लेके चले जाता है। मतलब इसमें कोई भी चेकिंग नहीं होती, कोई भी ऑथेंटिकेशन नहीं होता। जैसे कि हमें जब हम सप्लायर के पास हमारे पास कोई रिटर्न आता है तो हमें हर चीज के लिए वीडियो फोटोज प्रोवाइड करने पड़ते हैं, बट कस्टमर के साइड से ऐसा कुछ भी नहीं होता। कस्टमर सिंपली एक बटन से उसको रिटर्न कर सकता है। बट डुअल प्राइस में क्या होगा कि जब दो प्राइसेस दिखेंगे तो एक अपर प्राइस जो है जो कि नॉर्मल प्राइस होगा, बट जो लोअर प्राइस है, फर्स्ट एग्जाम्पल सपोज करो कि मैं कस्टमर हूँ, ठीक है, मैं जेन्युइन कस्टमर हूँ, आपके प्रोडक्ट पे रेटिंग भी काफी अच्छी है, तो मैं सिंपली आपके ऊपर ट्रस्ट कर सकता हूँ कि आपका प्रोडक्ट अच्छा ही होगा कि बहुत सारे लोगों ने उसको रेटिंग दिया हुआ है, अच्छी रेटिंग है उसके ऊपर। तो मैं क्या करूंगा कि मैं हायर प्राइस के तरफ तो बिल्कुल भी नहीं जाऊंगा कि मुझे तो अपने पैसे बचाने हैं, तो मैं लोअर प्राइस पे जाऊंगा। जब मैं लोअर प्राइस को सिलेक्ट करता हूं तो मेरे पास सिंपली बहुत जो इजी रिटर्न मिल का ऑप्शन मिल रहा था जो हायर प्राइस पे, वो नहीं होगा। इसमें क्या होगा कि जैसे किसी सप्लायर को रॉन्ग रिटर्न के लिए वीडियोस बनाने पड़ते हैं, फोटोज प्रोवाइड करने पड़ते हैं, सारे प्रूफ प्रोवाइड करने पड़ते हैं, वैसे ही अगर कोई प्रोडक्ट डिफेक्टिव आता है या फिर रॉन्ग प्रोडक्ट आता है तो वैसे ही कस्टमर को भी ये सारी चीजें प्रोवाइड करनी पड़ेंगी। तो इससे ये होता है कि बहुत सारे जो फेक बायर्स है वो तो बहुत सारे प्रोडक्ट ऑर्डर करते हैं, दस पंद्रह बीस प्रोडक्ट ऑर्डर करके सामान निकाल के वापस रिटर्न कर देते हैं। बट जो जेन्युइन बायर्स हैं, जो रियली आपके प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं, उनको एक लोअर प्राइस मिलेगी, ठीक है, लोअर प्राइस मिलेगी तो ऑब्वियसली आपका सेल बढ़ेगा और आपके पास जेन्युइन कस्टमर्स आएंगे, रिटर्न रेशियो कम हो जाएगा। मैं ये नहीं बोल रहा कि जीरो हो जाएगा, रॉन्ग रिटर्न आना बिल्कुल बंद हो जाएगा, लेकिन काफी हद तक ये कम हो जाएगा। और ये बहुत ही प्रैक्टिकल चीज है क्योंकि जो जेन्युइन बायर्स है उनको ऑब्वियसली लो प्राइस मिल जाएगी और जो फेक बायर्स है उनको रिटर्न का ऑप्शन चाहिए होगा तो उनको हायर प्राइस में मिलेगी। तो बहुत हेजिटेट होंगे वो चीज बाय करने के लिए कि सेम चीज उनको कम प्राइस पे भी मिल सकती है। तो इसी के लिए ये चीज बहुत ही इंटरेस्टिंग लगी, बहुत ही प्रैक्टिकल लगी मुझे। तो अभी वैसे तो सारे सप्लायर्स के पास ये ऑप्शन नहीं गया है, जो ट्रस्टेड सप्लायर्स हैं, जो पुराने सप्लायर्स हैं, उनके पास ही ये ऑप्शन आया है कि वो डुअल प्राइस का जो मेथड है वो एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन बहुत जल्दी meesho ये वो अभी पायलट पे चल रहा है बेसिकली, बहुत ही जल्दी ये सारे सप्लायर्स के लिए रोल हो जाएगा, तो सबके पास ये ऑप्शन आ जाएगा।
बेसिकली meesho की तरफ से आपको एक मेल आएगा इसमें कि आपका अप्रूवल लिया जाएगा, आपको एक प्राइस लिस्ट भेजी जाएगी। मैं उसके लिए आपको अपनी स्क्रीन पे लेके जाता हूँ और आपको बताता हूँ कि कैसे कैसा मेल आएगा और आपको क्या उसमें करना है, एक्शन क्या लेना है, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि meesho की तरफ से कुछ आपको ऐसा मेल आ जाता है टू प्राइसिंग के लिए। आप हेडिंग ही देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है introducing two pricing on product to lower returns, ठीक है। तो ये आ, ऐसा कुछ मेल आ जाता है। बेसिकली मैंने जो चीज़ें आपको एक्सप्लेन की वो यहाँ पे लिखी हुई है कि आपको दो प्राइस दिया जाएगा, एक आपकी सेलिंग प्राइस होगी जो करंट सेलिंग प्राइस है, और एक आपको ओनली wrong return और आइटम डिफेक्ट प्राइस आएगा, इसमें कि कस्टमर को सारे प्रूफ्स प्रोवाइड करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे meesho की तरफ से भी लिखा है इससे आपका फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट तक जो रिटर्न है वो कम हो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक आ, सारी चीज़ें डिटेल में एक्सप्लेन की हुई है कि क्या बेसिकली टू प्राइसिंग मेथड क्या है, कस्टमर को क्या बेनिफिट मिलेगा और सप्लायर को क्या बेनिफिट मिलेगा, इन सारी चीज़ों के बारे में लिखा हुआ है। इसके ही साथ साथ आपको एक एक्सेल शीट अटैच करके दी जाती है। इस एक्सेल शीट में बेसिकली क्या होता है कि आपके प्रोडक्ट की डिटेल्स प्रोवाइड की जाएंगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी सप्लायर आईडी है, यहाँ पे मेरी प्रोडक्ट आईडी है कि कौन सा प्रोडक्ट है, मैं चेक कर सकता हूँ अपने पैनल में जाके कि ये कौन से प्रोडक्ट का प्रोडक्ट आईडी है, कैटलॉग आईडी दी हुई है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक जो प्राइस है वो मेरी करंट सेलिंग प्राइस है, इस पे मैं अभी सेल कर रहा था, और यहाँ पे जो दूसरी प्राइस है वो लोअर प्राइस है। अब इसमें आप डिफरेंस देखेंगे तो कोई बहुत ज्यादा नहीं है, बीस बाईस रुपए का ही फर्क है, बट इससे बहुत इफेक्ट पड़ेगा रिटर्न्स के ऊपर। जो लोअर प्राइस है उसमें आपको रिटर्न्स कम आएंगे क्योंकि उसमें रिटर्न के लिए बहुत सारे प्रोसीजर होंगे और जो जेन्युइन कस्टमर है वो लोअर प्राइस की तरफ ही जाएगा। करेंटली आप इस प्राइस को मतलब कंट्रोल नहीं कर सकते, जो लोअर प्राइस और हायर प्राइस है उसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। बट जब मुझे meesho की तरफ से कॉल आया था तो मुझे ये बताया गया था कि बहुत ही जल्दी जैसे कि हम अपने पैनल पे प्राइस वगैरह चेंज कर सकते हैं, स्टॉक इन्वेंट्री वगैरह अपडेट कर सकते हैं, हम ये लोअर प्राइस और हायर प्राइस भी अपडेट कर पाएंगे। तो अगर ये पैनल पे आ जाता है तो आप अपने हिसाब से अपना लोअर प्राइस अपना हायर प्राइस डिसाइड कर सकते हो, जिससे कि आप ज्यादा वैल्यू प्रोवाइड कर सकते हो जेन्युइन कस्टमर्स को। दोस्तों अगर आपको लगता है कि meesho के इस फीचर से आपके जो रॉन्ग रिटर्न्स है वो कम हो सकते हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में।